आखिर क्यों नहीं मिल रहे इस खिलाडी को मौके हर बार इनके साथ होते हैं धोके शांदार प्रेदरिशन के बाद भी टीम से है बाहर क्या है वजा तू नहीं दिख रहा ये धाकड कही वंडे वर्लकप के प्लानिंग से बाहर तू नहीं हुए सैमसन तब ही लिया जा रहा ऐसा आक्शन चेन करता बाहर करने से नहीं आ रहे है बास स्टिंग उपरेशन में खुला इसका राज कहते हैं ना हुने सडकों पर तमाशा करता और किस्मत महलों में राज करती है कुछ यही हाल है इस खिलारी का हमने कई बार आवाज भी उठाई फैंस देना जाने कितनी ही दुआएं की आज भी दुआएं हो रही है लेकिन चेन करता हूँ और टीम मैनेजमेंट पर इसका कोई असर नहीं देखने को मिल रहा जी हाँ हम बात कर रहे हैं संजू सैमसन की जिनने एक बाफ फिर से नजरनदास कर दिया गया अब तो ऐसा ही लगने लगा है और ये सेलेक्टर्स का काफी हद तक साफी संदेश है कि सैमसन वन डे वर्ल कप की प्लान में शामिल नहीं है इस प्रतिबा शाली खिलारी का दुर्भाग यही का जा सकता है कि इनन की प्रतिबा का कोई मोल नहीं मिला यह सिर्फ इसी खिलारी का दुर्भाग यही टीम इंडिया को भी इसका खामियाजा भुगत ना पड़ सकता है भले ही आज नजर नहीं आ रहा लेकिन आने वाले सालों में यह जरूर दिख सकता है फैंस तो अब भी सोशल मीडिया पर संजू की लड़ाई लड़ रहे हैं विकेट कीपर बले बाज संजू सामसन को एक बाफिट से सेलेक्टर्स ने नजर अन्दास करते हुए और स्टेलिया के खिलाफ 17 मार्च से शुरू होने वाली तीन मैचों की बंडे सीरीज के लिए मौका नहीं दिया संजू सामसन को ऐसे समय में भी नहीं चुना गया जब रिशप पंत एक्सिनेंट की चलते लंबे समय तक टीम इंडिया से बाहर रहेंगे और टीम मैनेजमेंट के पास बैतरीन विकट कीपर बलेबाजों के आप्शन तक नहीं दिखाई दे रहे टीम इंडिया से हर बार विकट कीपर बलेबाज संजू सामसन को बाहर होना पड़ता है संजू सामसन ने पिछले लगमग 8 साल में भारत के लिए अभी तक सिर्फ 28 इंटरनेशनल मैच ही खेले उन्हें अक्सर भारते टीम से अंदर बाहर होना पड़ता है संजू सामसन के साथ ही हर बार टीम इंडिया में नाइंसाफी क्यों होती है आज हम इसके पीछे के एक बड़ी वजा आपको बताने जा रहे हैं टीम इंडिया में इन दिनों विकटकी पर बेलेबाज इशान किशन को मौके दिये जा रहे है लेकिन वो इन सभी मौकों पर खरे नहीं उतर सके इशान किशन के वंडे में दोरा शतक को छोड़ दे तो उन्होंने टीम इंडिया के लिए पिछले दस पारियों में एक भी अर्ध शतक नहीं लगाया नियूजिलन के खिलाब पिछले मईने खेली के तीन मैचों के वंडे सीरीज में इशान किशन किशन किसी भी मैट में दहाई के आकड़े को भी नहीं छूपाए ऐसे में सवाल ये उठता है कि आखर संजू सामसन की जगा इशान किशन को स्यादा मौके क्यों दिये जा रहे है इसका जवाब एक तरह से BCCI के पूरु चीफ सेलेक्टर चेतन शर्मा ने स्टिंग ऑपरेशन के दौरान कहा था संजू सामसन अच्छा प्रदर्शन कर रहा है अगर हम संजू सामसन को टीम में सेलेक्ट नहीं करते तो ट्वीटर पर हमें लोग उड़ा देते वहीं टीम इंडिया के पूर कोच रविश असरी ने कहा था संजू सामसन जैसे ख्राडी को कम से कम दस मैच हर हाल में देना चाहिए इतना सब होने के बावजूद ये तो पज़ा चली गया कि दबाव में ही चेन करता संजू को टीम में शामिल करते उने टीम के फाइदे नुकसान से कोई लिना देना नहीं कम से कम चेतन शर्मा के बायान से तो यही जाहिर होता है और स्ट्रेलिया के खिलाव वंडे सीरी से संजू सामसन को बार करने का मतलब यही समझ में आ रहा है कि BCCI ने इन्हें इसी साल होने वाले वंडे वर्लकप के लिए अपने प्लान में नहीं रखा संजू ने पिछले साल यानी 2022 में कुल 10 वंडे खेले जिसमें 71 के आउसत से 284 रन मनाए है उनका स्ट्राइक रेट भी 100 के करीब रहा है BCCI ने संजू की जगा के एल राउल को टीम में चुना है जो इस समय बेहत खराब फर्म से गुजर रहे है संजू आईपेल में राजिस्थान रॉयल्स टीम के कमाईन संबाल रहे है ये तो सच है कि किसी भी क्रिकेटर के लिए टीम इंडिया से बाहर होना बहुत निराशा जनक होता है क्योंकि इसके बाद दोबारा भारती टीम में वापसी करना बहुत मुश्किल होता है एक से बढ़कर एक टैलेंटेड खिलारियों की मौझूदकी की वज़े से भारती टीम के सेलेक्शन में तगड़ा कम्पिटिशन देखने को मिलता है वीरे रिपोर्ट भारत पॉसिटेर